उत्तराखंड के Almora हुए बस हादसे को लेकर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सख्त रुख अपनाते हुए इस संबंध में पौड़ी और Almora के संबंधित क्षेत्र के एआरटीओ प्रवर्तन को निलंबित करने का आदेश दिया है। वहीं आयुक्त कुमाऊं मंडल को इस घटना की मजिस्ट्रेट जांच के निर्देश दिए हैं। इस हादसे में अब तक 36 लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है। सोमवार को Almora में बड़ा सड़क हादसा हुआ है। मार्चला के पास एक यात्री बस खाई में गिर गई। बताया जा रहा कि हादसे के वक्त बस में 45 लोग सवार थे। हादसे के बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। सूचना मिलते ही रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची और राहत एवं बचाव कार्य शुरू किया गया। एसएसपी Almora भी मौके मौजूद है, वहीं नैनीताल पुलिस टीम भी पहुंच गई। प्रशासन ने Almora सड़क हादसे में 36 लोगों के मौत की पुष्टि की, जबकि तीन लोगों को एम्स इलाज के लिए भेजा गया है। बाकी घायलों का इलाज रामनगर सरकारी अस्पताल में चल रहा है। इस हादसे में 36 यात्रियों का मौत हो गई है, जबकि कई यात्री घायल हैं। इनमें से 15 लोगों की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है। उन्हें इलाज के लिए हायर सेंटर में रेफर किया गया है। माना जा रहा है कि मौत का आंकड़ा और बढ़ सकता है। अभी भी बस में कुछ लोगों के फंसे होने की खबर है, जिसके बाद बस को काटकर उन्हें बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने इस हादसे पर दुख जताया है। उन्होंने एक्स पर लिखा, जनपद Almora के मार्चला में हुई दुर्भाग्यपूर्ण बस दुर्घटना में यात्रियों के हताहत होने का अत्यंत दुखद समाचार प्राप्त हुआ। जिला प्रशासन को तेजी के साथ राहत एवं बचाव अभियान चलाने के निर्देश दिए हैं। घटनास्थल पर स्थानीय प्रशासन एवं एसडीआरएफ की टीमें घायलों को निकालकर उपचार के लिए निकटतम स्वास्थ्य केंद्र तक पहुंचाने हेतु तेजी से कार्य कर रही हैं। आवश्यकता पड़ने पर गंभीर रूप से घायल यात्रियों को एयरलिफ्ट करने के लिए भी निर्देश दिए हैं। इस हादसे पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने लिखा, उत्तराखंड के Almora में एक दुर्भाग्यपूर्ण सड़क हादसे में हुई जनहानि अत्यंत दुखद है। मेरी संवेदनाएं मृतकों के शोक संतप्त परिजनों के साथ हैं। प्रभु श्री राम से प्रार्थना है कि दिवंगत आत्माओं को सद्गति और घायलों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ प्रदान करने की कृपा। उत्तराखंड के Almora हुए बस हादसे को लेकर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सख्त रुख अपनाते हुए इस संबंध में पौड़ी और Almora के संबंधित क्षेत्र के एआरटीओ प्रवर्तन को निलंबित करने का आदेश दिया है। वहीं आयुक्त कुमाऊं मंडल को इस घटना की मजिस्ट्रेट जांच के निर्देश दिए हैं। इस हादसे में अब तक 36 लोगों की मौत की पुष्टि हो गई है। सोमवार को Almora में बड़ा सड़क हादसा हुआ है। मार्चला के पास एक यात्री बस खाई में गिर गई। बताया जा रहा कि हादसे के वक्त बस में 45 लोग सवार थे। हादसे के बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। सूचना मिलते ही रेस्क्यू टीम मौके पर पहुंची और राहत एवं बचाव कार्य शुरू किया गया। एसएसपी Almora भी मौके मौजूद है, वहीं नैनीताल पुलिस टीम भी पहुंच गई। प्रशासन ने Almora सड़क हादसे में 36 लोगों के मौत की पुष्टि की, जबकि तीन लोगों को एम्स इलाज के लिए भेजा गया है।
बाकी घायलों का इलाज रामनगर सरकारी अस्पताल में चल रहा है। इस हादसे में 36 यात्रियों का मौत हो गई है, जबकि कई यात्री घायल हैं। इनमें से 15 लोगों की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है। उन्हें इलाज के लिए हायर सेंटर में रेफर किया गया है। माना जा रहा है कि मौत का आंकड़ा और बढ़ सकता है। अभी भी बस में कुछ लोगों के फंसे होने की खबर है, जिसके बाद बस को काटकर उन्हें बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने इस हादसे पर दुख जताया है। उन्होंने एक्स पर लिखा, जनपद Almora के मार्चुला में हुई दुर्भाग्यपूर्ण बस दुर्घटना में यात्रियों के हताहत होने का अत्यंत दुखद समाचार प्राप्त हुआ। जिला प्रशासन को तेजी के साथ राहत एवं बचाव अभियान चलाने के निर्देश दिए हैं। घटनास्थल पर स्थानीय प्रशासन एवं एसडीआरएफ की टीमें घायलों को निकालकर उपचार के लिए निकटतम स्वास्थ्य केंद्र तक पहुंचाने हेतु तेजी से कार्य कर रही हैं। आवश्यकता पड़ने पर गंभीर रूप से घायल यात्रियों को एयरलिफ्ट करने के लिए भी निर्देश दिए हैं। इस हादसे पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने लिखा, उत्तराखंड के Almora में एक दुर्भाग्यपूर्ण सड़क हादसे में हुई जनहानि अत्यंत दुखद है। मेरी संवेदनाएं मृतकों के शोक संतप्त परिजनों के साथ हैं। प्रभु श्री राम से प्रार्थना है कि दिवंगत आत्माओं को सद्गति और घायलों को शीघ्र स्वास्थ्य लाभ प्रदान करने की कृपा करें।